नमस्कार, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज की कक्षा में हम वर्ग पांच के गणित के पाठ पैटर्न की चर्चा करेंगे। प्रकृति में आप हर जगह देखिए पैटर्न ही पैटर्न है। आपने जेबरा देखा है ना, वहां भी धारियां एक पैटर्न से होती हैं। गिलहरी आपने देखी है, वहां भी धारियां एक पैटर्न से होती है। इस तरह से और भी जगहों पर आप नजर दौड़ाएंगे तो बहुत सारे पैटर्न मिलेंगे। आपकी मां के साड़ी के पार में भी पैटर्न मिलेंगे। हो सकता है कि वो साड़ी में भी कुछ पैटर्न हो। तो आज इसी पैटर्न की चर्चा हम लोग करेंगे और इसकी शुरुआत हम एक गतिविधि से करेंगे। यहां देखिए, हमने कुछ मटर लिए हैं। यहां पर हमने एक मटर का छिम्मी लिया, इसके बाद दो लिया, इसके बाद तीन लिया, इसके बाद चार लिया। अब आप बताएं, अगली बार हम कितने मटर के छिम्मी लेंगे? सोचिए सोचिए, थोड़ा सोचिए। एक, दो, तीन, चार, इसके बाद क्या आएगा? पांच। तो हम पांच मटर के छिम्मी लेंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पांच। तो ये हमारा एक पैटर्न हो गया। और हम ये शुरू वाले ये जो चार थे, इन इसी पैटर्न को समझ के हम आगे इस पैटर्न को आगे बढ़ाएं। अब फिर से हम करते हैं एक नया पैटर्न। दो छिम्मी के दाने लिए, दो के बाद ये चार लिए, चार के बाद ये छह लिए। आप बताएं अगला जो होगा हमारा समूह वो कितने मटर के छिम्मी होंगे? दो, चार, छह। तो इस बार कितने आएंगे? ऑब्वियसली आठ आएंगे। तो ये हम यहां रखते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। तो इस तरह से हम इस पैटर्न को बढ़ा रहे हैं। दो, चार, छह, इससे हम अनुमान लगा रहे हैं कि अगला हमारा क्या होगा? आठ होगा। अब एक और पैटर्न को देखते हैं, एक दूसरे तरह के पैटर्न को।
हमने एक ये छिमी का दाना रखा, उसके बाद एक मटर रखा, टमाटर रखा, इसके बाद फिर से एक मटर का छिम्मी रखा, फिर से एक टमाटर रखा। तो क्या आप बता सकते हैं अगला हम क्या रखेंगे? मटर के छिम्मी, टमाटर, मटर के छिम्मी, टमाटर। तो इस क्रम में, इस पैटर्न में अगला क्या आना चाहिए? निश्चित रूप से आप देखिए, ये फिर हम एक मटर के छिम्मी रखेंगे। तो यह भी एक पैटर्न है और इसके नियम को पहचान के हम आगे बढ़ रहे हैं। अब फिर से एक पैटर्न देखते हैं और ज्यादा क्लियर हो जाएगा, हो जाएगा। एक मटर का हमने छिम्मी रखा, एक टमाटर रखा, इस बार आ, दो हमने मटर का छिम्मी रखा, फिर एक टमाटर रखा। तो अब इसी पैटर्न को हमें अगर आगे बढ़ाना है तो अब हम यहां पर क्या रखेंगे और कितना रखेंगे। तो पहला तो हम देख रहे हैं कि मटर का छिम्मी, टमाटर, मटर का छिम्मी, टमाटर, और यहां पर आएगा मटर का छिम्मी। अब दूसरा प्रश्न है कि कितने मटर के छिम्मी होंगे। तो यहां एक हुए, फिर यहां दो हुए, तो इस बार कितने होंगे? तीन होंगे। एक, दो, तीन। तो ये हमारा अब पैटर्न चल रहा है, इस तरह से आगे बढ़ रहा है। अभी जो हमने गतिविधि की, इस तरह की गतिविधि को आप खुद से अपने घर में या अपने विद्यालय में अवश्य करें। अब आइए इस पैटर्न को समझने के लिए हम लोग कुछ चित्र वाले पैटर्न को समझते हैं। तो ये हमारा पहला जो उदाहरण है, देख रहे हैं एक तीर है। आ, इसके एक बार पूरे को अवलोकन करें सारे तीरों को। तो यहां क्या देख रहे हैं, पहले तीर में आ, ये जो पंख लगे हैं एक पंख है, दूसरे वाले तीर में दो पंख हैं, तीसरे वाले में तीन पंख है और चौथे वाले में फिर एक पंख है। तो अगला क्या होगा? निश्चित रूप से अगला फिर से तीर होगा। तो ये आ, हम तीर बना रहे हैं, अगला इस पैटर्न में आगे ये तीर बना रहे हैं, लेकिन अब है कि इसमें जो पंख लगे हैं वो कितने होंगे। तो यहां देखिए एक हो गए पंख, दो, तीन, फिर एक, तो इस बार कितने होंगे? दो होंगे।
ये हमारा पैटर्न कंप्लीट हुआ। आगे भी हम चलेंगे तो फिर आगे आ, तीन पंख हो जाएंगे। अब दूसरा जो पैटर्न है इसे हम देखते हैं, इसे हम कैसे आगे बढ़ाएंगे। आ, तो ये हम देख रहे हैं ये सौ सौ के बंडल हैं। पहले में एक सौ के बंडल हैं, दूसरे में दो सौ के हैं, तीसरे में तीन सौ के, चौथे में चार सौ के, तो पांचवें में कितने सौ के बंडल होंगे? आ, निश्चित रूप से ये चार के बाद पांच आएंगे। तो ये हम बना रहे हैं पांच सौ के बंडल। एक, आ, दो, तीन, चार, पांच। तो ये हमारे इस क्रम में पांच सौ के बंडल होंगे। अब तीसरा उदाहरण हम देख रहे हैं, एक त्रिभुज है, फिर दूसरे में एक त्रिभुज के अंदर एक और त्रिभुज है, तीसरे में फिर से एक त्रिभुज के अंदर अब दो त्रिभुज हो गए। यहां एक त्रिभुज के अंदर कोई त्रिभुज नहीं था, यहां एक त्रिभुज के अंदर एक हो गया, और यहां एक त्रिभुज के अंदर दो त्रिभुज है, और ये चौथा सिर्फ एक त्रिभुज है। तो अगला क्या होगा? निश्चित ये वाला होगा अगला, एक त्रिभुज के अंदर एक त्रिभुज। ये। अब ये आ, ये वाला उदाहरण देख रहे हैं चौथा। तो यहां देख रहे हैं दो भुजाएं हैं, यहां तीन भुजा, यहां चार भुजा, इस आकृति में चार भुजा, इसमें कितनी भुजाएं हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच। तो इस बार जो आकृति बनेगी उसमें कितनी भुजाएं होंगी? तो पांच के बाद छह होंगे। तो ये हम बनाते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच और ये छह। अब ये वाली आकृति देखते हैं, ये लगभग घड़ी जैसी आकृति है। तो यहां हम देख रहे हैं कि ये इस तरह से है, है ना। आप घड़ी से तुलना करें तो ये तीन बजे वाला समय दिखा रहा है, फिर ये छह बजे वाला समय, फिर ये नौ बजे वाला समय और ये बारह बजे वाला। तो बारह के बाद फिर क्या होगा? फिर ये तीन वाला आ जाएगा, ये वाला आ जाएगा, है ना, ये इसे देख रहे हैं, ये आ जाएगा।
अब एक हम देख रहे हैं अल्फाबेट वाले पैटर्न, ए बी सी, उसके बाद है सी डी ई, इसके बाद ई एफ जी, इसके बाद जी एच आई। तो इसे अगर हम अवलोकन करके और इसका विश्लेषण करके देखते हैं तो हम क्या पा रहे हैं कि ए बी सी जो अंतिम अल्फाबेट है, अंतिम लेटर है, फिर अगला जो समूह है वहीं से शुरू होता है। सी से यहां खत्म हुआ तो फिर यहां सी से शुरू हो रहा है। सी डी ई, यहां ई खत्म हुआ, फिर यहां ई से शुरू हो रहा है, ई एफ जी, और यहां जी में खत्म हुआ, फिर यहां जी से शुरू हो रहा है, जी एच आई। तो यहां खत्म किससे हुआ? आई से। तो शुरू अब क्या होगा? आई से। तो ये हो जाएगा आई जे के। तो इस तरह के चित्रों का, चित्र के जो पैटर्न थे इसे हमने अभी समझा। आइए अब हम कुछ संख्या वाले पैटर्न को सीखते हैं। तो हम कुछ उदाहरण की सहायता से सीखेंगे। पहला उदाहरण हमारा है एक दो तीन चार। अब इस सीरीज में, इस पैटर्न में अगला क्या होगा? निश्चित रूप से चार के बाद पांच होगा। अब दूसरा देख रहे हैं दो चार छह आठ, इसके बाद क्या होगा? देख रहे हैं हम क्या कि ये दो दो बढ़ रहे हैं, तो फिर आठ के बाद दो और बढ़ेंगे तो क्या होगा? दस। तो ये इस पैटर्न में हमारा अगला आएगा दस। अब यहां देख रहे हैं दस आठ छह चार, यहां क्या देख रहे हैं? ये बढ़ नहीं, घट रहा है। और कितना घट रहा है? दो दो का घट रहा है। दस के बाद दो घटे आठ, आठ के बाद दो घटे छह, छह के बाद दो घटे चार, तो चार से और दो घटाएंगे तो क्या होगा बताइए? दो होगा निश्चित रूप से। चलिए अब ये वाला पैटर्न देखते हैं, एक सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, इसके बाद क्या होगा? पांच सौ। अब ये जो पैटर्न देख रहे हैं ये मिक्स पैटर्न है, इसमें संख्या भी है और लेटर भी है। तो ये इस तरह से है, one A, two B, three C, four D. तो दो भाग इसमें है, एक संख्या है और एक लेटर है। तो हम देख रहे हैं, पहले संख्या वाले को देखते हैं, तो एक दो तीन चार, तो अगला संख्या क्या होगा? पांच होगा। अब ये लेटर को देखते हैं, अल्फाबेट को, तो ये ए बी सी डी, तो अगला क्या होगा? ई होगा। तो ये जो हमारा इस पैटर्न का जो अगला आया वो हो गया फाइव ई।
तो आज की कक्षा में हमने पैटर्न की अवधारणा को समझा। अब आपके पुस्तक में और भी प्रश्न होंगे, आप इन प्रश्नों का अभ्यास करें, अपने शिक्षक से और प्रश्न मांगे और उसका भी अभ्यास करें। धन्यवाद।